हलो दोस्तों आप सभी का विलकम करते हैं आज के संडे कमेंट्स बॉक्स के वीडियो में दोस्तों इससे पहले वाली वीडियो में भी मैंने बताया था कि इवरी संडे हम संडे कमेंट्स बॉक्स लेके आएंगे और जिसमें आप सभी के जो कमेंट्स हैं seven days के अंदर जो आपके comments है उसको उसका reply देने की कोशिश करेंगे और जो भी आपकी query होगी उसका answer देने की कोशिश करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबसे पहला हम question लेते हैं त्रिलोग का और इन्हों ने पूचा है कि sir जी BNB खरीदने के बाद वो लोग कैसे होगा earn में जाकर stake करना होगा क्या देखिए यह जो question किया गया है यह hook token जो launch pad पे आया हुआ है उसके बारे में है कि hook token लेने के लिए क्या हमें BNB कहीं stake करना होगा कहीं log करना होगा देखिए अगर आपको hook token लेना है launch pad पे जो चला है तो उस hook token को लेने के लिए आपको BNB कहीं पे भी stake करने की जरूवत नहीं है कहीं पे भी कुछ नहीं करना है simple सा BNB आपको अपने sport wallet में रखना है याद रखे रहेगा उसका sale भी नहीं लगा रहना चाहिए और कहीं stake भी नहीं होना चाहिए simple सा आपको अपने sport wallet में रखना है और आपका Binance की KYC होना जरूरी है Binance की KYC अगर आपकी है तो sport wallet में बस आपको BNB रखना है और आपको जब ये दो तारीक के आसपास ये जब launch होने जाएगा उससे पहले आपको hook token मिल जाएंगे बस आपको sport wallet में रखना है चलिए अब हम अगला question लेते हैं अगला question जो है वो है the atomic gamer का इन्होंने पूछा है कि मैंने NFT grower में send किया है Binance से किया recover हो सकता है क्या देखिए जब Binance से आप किसी भी exchange पे कहीं पे भी send करते हैं तो वो आहां पे एक warning दिखाई जाती है कि आप जो है कि पहली बात तो Binance से कहीं पे भी sell करेंगे तो अगर वो स्क्रिप्टो का network या तो जो है कि address अगर wrong है तो वो लेगा ही नहीं वो बताएगा कि आपका network गलत है या address आपका गलत है आप इसे सही फिल करिए अगर वो ले लिया है तो आप जहां पे भेजना चाहरे हैं वहां का address सही है आप आप जहां पे बेजा है वहां पे complaint करनी है क्य हमने यहां पे बेता है आप के पास पहुचा है आपके उन सेफ्टी ग्रोवर पे भेजा है आपने तो यह कुछ अर्णिंग का प्लेटफॉर्म ऐसा कुछ है मैंने देखा है तो वहां पे कुछ वन परसेंट जीरो कुछ परसेंट आरो आई मिलता है तो उनसे बात करिए वह आपको बताएंगे कि मिलेगा कि नहीं उनके पास आया है कि किस तरीके से आप बात कर सकते हैं उसका भी मैंने वीडियो बना रखा है कोशिश करूंगा कि उस वीडियो को सर्च करके इसके डिस्क्रिप्सन बॉक्स में डाल दूं जिससे आप आसानी से देख पाएं अगर माजी चांस अगर मैंने नहीं डाला डिस्क्रिप्सन बॉक् आप उसे देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। है कस्टमर से कांटेक्ट करने का वीडियो है कि उसमें किस तरीके से आप कस्टमर केर से बात करके अपना कुछ KYC नामूम कुछ change कराना था ऐसा कोछ था वह वीडियो देख लिजेगा उस तरिके से customer care से टारेक्ट आप बात कर पाएंगे सही पहले रिपलाऎई नहीं मिलता है तो वहां पे believe केर से बात कर पाएंगे और जहां पे भी आप BINANCE से अगर आपSend करते हैं तो सही एड्रेस होका तो ही वह जाता है ने तो वह वहीं पहले रेड कलर का लिख देता है कि आपका एड्रेस रॉंग है चलिए अगला कोश्चन लेते हैं अगला कोश्चन जो है वह हरिश कुमार का है और इन्हों ने पूछा है कि वजीर एक्स में फसा हुआ यूजडिटी कैसे र रिप्लाई करूंगा मुझे इस कोश्चन से ज्यादा कुछ समझ में नहीं आया कि किस तरीके से फसा हुआ है क्या है क्या नहीं है तो डीटेल में आप लिके बताईए तो आपका क्वेश्चन का एंसर देने की कोशिश करेंगे अगला कोश्चन है कि सर 2000 के बीन बी में कित आई दो 2.3 या दो ऐसा कुछ आपका हुग टोकन मिल सकता है लेकिन अगर कोलेशन अलग हुई तो बीन बी के हिसाब से अलग कोई और कैलोकुलेशन हुई तो आपको कम या ज़्यादा मिलेगा लेकिन वहां पे जो दुगा दिया गया है कि वन हुग टोकन इस उक्वाल ट करके रखिए इस्पोर्ट वालिट में कितना मिलता है और उस समय आपको क्लियर हो जाएगा ठीक है बहुत ज्यादा नहीं मिलने वाला है अगर आपके पास बीन बी कम है तो बहुत ज्यादा नहीं मिलता साथ बीन भी है दस बीन भी है तो कुछ आपको ज्यादा समझ में आ किस तरीके से पासवर्ड हो गया है' वह कैसे हो सकता है यह को उसक्ट है डिजिटल एड के बारे में हैं कि इनका पाजा पासवर्डीज हो गया है त सद tablespoon के company के company के कंपणी से बात करें जो आपको जबंच कड़ेंगे कि क्या करना वो आपके आपके जो वो उनके appliance से या तो अगर वो direct company से जुड़े हुए हैं तो वो company से बात करके आपकी problem का solution करा देंगे तो इसमें ज़्यादा घबराने की बात नहीं है simple सा appliance से contact करिए, appliance नहीं करा पता है तो appliance के appliance से contact करिए, कोई ने कोई आपका करा देगा वहाँ पर अगर नहीं होता है तो फिर बताईएगा मैं मुझे mail करिएगा मैं आपके ID के साथ mail करिएगा मैं आपकी आपका जो भी problem है वो आपका solution कराने की कोशिश करूँगा अगला जो question है वो है mewar technosoft का इन्होंने पूचाए कि बिना permission के trust wallet से पैसे transfer हो गए हैं वापस ले सकते हैं क्या आप देखिए अगर आपकी बिना permission के बिना आपके कुछ किए अगर आपके crypto transfer हो गए हैं तो आपके साथ scam हो चुका है यह जान दीजिए आप कुछ आपने कुछ ऐसी site या dm में जाके कुछ आपने connect कराया है जिसकी वज़से आपकी site जो है आपका जो trust wallet है वो scammer के हाथ में आ गया है अब आपका यहां पे फिलहाल में ऐसा कोई नहीं है जिससे आपका solution हो सकता है आप trust wallet के customer support पे contact कर सकते हैं कब उमीद है कि आपको solution solution मिलें क्योंकि आपका हाथ जो trust wallet है वो scammer के अंडर में जा चुका है अगर वहां से जो पैसे हैं वह से कहीं और transfer कर सकते हैं तो उसे करके वहां हटा दीजिए अगर वह transfer नहीं हो रहे हैं आपको वहां BNB लगाना पड़ा है या कोई और coin लगाना पड़ा है उसे transfer करने के लिए तो यह भूल के भी वहां पर आड़ ना करिएगा क्योंकि जैसे ही वहां पर आड़ करेंगे वैसे ही वह स्कैमर आपके पैसे आटोमेटिक वह transfer हो जाएंगे अगर आपको रखना है तो कोई और trust wallet बनाईएगा और trust wallet में d app से site connect करते समय आप ध्यान रखिए कि कहीं आप जिस site को connect कर रहे हैं वह स्कैमर की site तो नहीं है अगला question जो किया है और power site दी थी उस पे usdt mining हो रही है और जितना आप power बढ़ा रहे हैं उतना ज्यादा आपकी mining हो रही है तो वहां पर यह पूछ रहे हैं कि वहां पर जो usdt की income हो रही है उसको हम किसी pays नाब का कुछ है वहां पर ट्रांसफर कर सकते हैं तो देखे में आप किसी भी जहां चाहें वहां ट्रांसफर कर सकते हैं लेकिन जहां पर भी आप ट्रांसफर करना चाहरे हैं तो आपको ूए ehich का ही एड्रेस उठाना है द्रक में कire ट्रक 20 ट्रक 20 ट्र्ट के यहांपे बनाद तो ही आपका जाएगा वहना गलत एड्रेस पे अगर फिल कर देंगे तो हो सकता हो कि आपका वहाँ पे ट्रांसफर तो दिखा दे लेकिन आपको कुछ भी ना मिले तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा तो ये थे कुछ क्वेशन जो इन सेवन डेज के अंदर पिछले संडे से इस संडे के बीच में आए हैं और मैंने इन सभी का रिपलाई देने की कोशिश की है तो मुझे उमीद है कि आप सभी के जो क्वेशन थे उसके आपके जो रिपलाई मिला है उससे आप संतुष्ट हों लेकिन इसके बावजूद भी अगर डाउट है तो मेल पे डीटेल पे बताईए कमेंट बाक्स में डीटेल में बताईए नेक्स्ट आने वाली वीडियो में हम आपकी भी प्रॉब्रम का स्वलूशन करने की कोशिश करेंगे और जो भी आपके क्वेशन है कमेंट बाक्स मे बस करते रहिए इवरी संडे हम उसका रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में इतना ही दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक को शेयर करिएगा चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबा दीजे थैंकि दोस्तों देखने के लिए